नमस्कार, मैं basant layer 3 education पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, मध्यप्रदेश विशिष्ट ज्ञान की छठी क्लास में आपके बीच लेके आ चुका हूं और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। आप मेरे साथ बने रहिए, मैं आपका मध्यप्रदेश विशिष्ट ज्ञान सामान्य ज्ञान का बहुत बड़ा हिस्सा कवर करवा दूंगा। ठीक है, तो चलिए अब बढ़ते हैं और शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके बीच, चंदेल राजवंश का पहला शासक नन्नुक अठारह, आठ सौ इकतीस से आठ सौ अड़तालीस ईस्वी पूर्व, जिसने 831 के लगभग चंदेल राजवंश की आधारशिला इन्होंने रखी है और अपनी राजधानी को बनाया था। कहाँ पे इन्होंने राजधानी स्थापित की थी? अब इसी प्रश्न में छिपे आपके उत्तर कि चंदेल वंश का शासक था नन्नुक। नन्नुक किस वंश का था? तो चंदेल वंश का था। और इसने शासन कब किया? 831 से 848 ईस्वी पूर्व में किया। और ठीक है, इसने चंदेल वंश की आधारशिला भी किसने रखी? नन्नुक ने रखी है, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए, तो अब इसमें इनकी राजधानी कहाँ थी? खजुराहो, धार, मंडला या फिर शिवपुरी में। तो नन्नुक ने अपनी राजधानी जो है वह खजुराहो में स्थापित की थी। तो क्वेश्चन का अंत में आप स्कोर ज़रूर करें ताकि पता चले क्वेश्चन का लेवल क्या है। ठीक है, प्रश्न अगला आपके बीच है, शासक एवं संबंधित राज्य से असत्य कौन सा ऑप्शन होगा? भोज का संबंध धार से है, बिल्कुल सही है, पिछली क्लास में अपन पढ़ चुके हैं। दुर्गावती गोंडवाना की थी, गोंडवाना की महारानी दुर्गावती। समुद्रगुप्त का संबंध क्या उज्जैन से है या फिर अशोक का संबंध क्या उज्जैन से है? अब यह कहा जाता है इतिहास में कि अशोक के जो पूर्वज हैं उनका संबंध उज्जैन से है, वो उज्जैन के रहने वाले थे। समुद्रगुप्त जो है ये उज्जैन के नहीं है, ये साथियों इनका संबंध है विदिशा से। ये ऑप्शन गलत यहाँ पे होगा। अगला प्रश्न है, मध्यप्रदेश की सर्वाधिक ऊंची चोटी कौन सी है? विंध्याचल पर्वत श्रेणी या फिर जानापाव या फिर धूपगढ़? अब साथियों जानापाव की बात करें तो यह यहाँ से निकलती है चंबल नदी, जानापाव पहाड़ी से चंबल नदी निकलती है, कहाँ से? महू से, ये याद रखिएगा। उसके बाद विंध्याचल पर्वत श्रेणी जो है ये मालवा के पठार और नर्मदा नदी का जो पठार है उन दोनों पठारों के मध्य में है विंध्याचल पर्वत श्रेणी। उसके बाद आपका सही उत्तर होगा जो सर्वाधिक ऊंची चोटी वो धूपगढ़ ही है, और आप बिल्कुल सही सोच रहे थे। और ये है 1350 मीटर ऊंची। और ये किस श्रेणी में है? ये है महादेव पर्वत श्रेणी के अंतर्गत आता है धूपगढ़ की चोटी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब साथियों इन क्वेश्चन के जरिए आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा जो पिछली आपने पढ़ा है। अगर अगर नहीं भी पढ़ा है तो वैसे भी मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ ताकि आपका सारे फंडे जो हैं क्लियर होते जाएं एक एक करके सभी कक्षा में। जैसे बालाघाट की बात करें तो बालाघाट की सारी जानकारी मैं एक ही प्रश्न में नहीं दे सकता, इसलिए मैं थोड़ी थोड़ी जानकारी में सभी क्लासेस में ऐड करता जा रहा हूँ, जो कि अलग अलग हर बार मैं उनके बारे में अलग अलग जो जानकारी है वो बता रहा हूँ। कौन सा नगर सिंध नदी पर बसे हैं? ठीक है, देवास बागली, पंचमढ़ी तवानगर, दतिया शिवपुरी एवं बालाघाट। अब तवानगर यहाँ से पता चल रहा है कि ये तवा नदी पर है। ठीक है, पंचमढ़ी और तवा नदी, तवा नदी पर है पंचमढ़ी और तवानगर। इसके बाद देवास और बागली जो है ये काली सिंध पे है।
काली सिंध और सिंध नदी दोनों ही अलग अलग है, ये याद रखिएगा आप। इसके बाद दतिया एवं शिवपुरी जो हैं ये किस नदी पर है? तो ये है सिंध नदी पर, दूसरा ऑप्शन आपका सही होगा। और बालाघाट जो है ये वेन गंगा नदी पर हैं, ये भी आप याद रखिए। बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पे ऑप्शन आपके बीच लाया था मैं। अब अगला प्रश्न आपके बीच महत्वपूर्ण एक और प्रश्न, मध्य प्रदेश की किन शाखाओं से वर्षा होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून से, बंगाल की खाड़ी शाखा से या अरब सागर शाखा से? अब इसको थोड़ा सा अपन आ, समझने का प्रयास करते हैं और किस माध्यम में समझ समझाने का प्रयास करता हूँ मैं यहाँ पे मैप बनाता हूँ भारत का, ठीक है। सिंपल सा मैप बनाने का प्रयास मैं यहाँ पे करता हूँ, अगर अच्छा बन जाए तो अच्छी बात है। यह है भारत का नक्शा और ये है उत्तरी राज्य, ठीक है। ये है नेपाल का सीमा क्षेत्र। अब यहाँ पे साथियों एक और बार बनाता हूँ मैं, सॉरी थोड़ा सा वक्त यहाँ पे देखिए। और ये है गुजरात का क्षेत्र, ये तमिलनाडु कर्नाटक का क्षेत्र और ये है इधर का पूर्वी क्षेत्र, ये है नेपाल का क्षेत्र। अब प्यारे साथियों यहाँ पे आप समझिए ज़रा कि ये है उत्तर दिशा और ये है इधर दक्षिण दिशा और ये है पूर्व और ये है पश्चिम दिशा। अब अरब सागर का क्षेत्र किधर है? तो ये है अरब सागर, यहाँ पे है अरब सागर क्षेत्र। यहाँ से आने वाला मानसून जो है यहाँ से भी मध्य प्रदेश में वर्षा होती है। और ये है बंगाल की खाड़ी का क्षेत्र और यहाँ से जो मानसून आता है भारत में प्रवेश करता है, क्योंकि मध्य प्रदेश यहाँ मध्य में स्थित है, इसलिए सभी प्रकार के सभी तरह से आने वाला जो मानसून है उससे मध्य प्रदेश में वर्षा होती है। इसके अलावा इसके अलावा जो एक और क्षेत्र हैं जो कि कौन सा क्षेत्र है? दक्षिण पश्चिम क्षेत्र। तो ये दिशा जो है दक्षिण दिशा है और ये दिशा है पश्चिम, यानी कि यहाँ से आने वाला क्षेत्र, इस क्षेत्र से आने वाला मानसून, यानी कि जो कर्नाटक तमिलनाडु क्षेत्र है। अब कर्नाटक में जो है मानसून यहाँ पे आता है सबसे पहले इन क्षेत्रों में, उसके बाद जून में ये मानसून यहाँ पे आता है, ठीक है। लगभग पाँच से पंद्रह जून के मध्य, एक से पाँच से पंद्रह जून के मध्य ही ये तमिलनाडु क्षेत्र से इन क्षेत्रों में आके मानसून टकराता है। तो इन तीनों ही मानसून क्षेत्रों से जो है मध्य प्रदेश में वर्षा होती है। तो आपका सही उत्तर कौन सा होगा? ये सभी। बूढ़ा देव किस जनजाति के देवता हैं? भील, कोल, बेगा या फिर भिलाला। अब भिलाला जो है ये भील जनजाति की उप जनजाति है। और बेगा जनजाति की अगर बात करें हम साथियों तो बेगा का शाब्दिक अर्थ होता है पुरोहित। क्या होता है? पुरोहित होता है और इनको पंडा भी कहा जाता है, ठीक है। इसके अलावा कोल जनजाति की बात करें तो ये लोग जो हैं सूर्य की पूजा करते हैं, सूर्य की पूजा करते हैं, चंद्र की पूजा करते हैं, पवन और इंद्र की पूजा करते हैं। इसके बाद ये गंगा यमुना की पूजा भी करते हैं, यानी कि प्रकृति पूजक हैं कोल जनजाति के लोग। उसके बाद भील जनजाति की बात करें तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है धनुष। क्या होता है? धनुष भील जनजाति का शाब्दिक अर्थ होता है। और मुख्य देवता जो है भील जनजाति के वो हैं कौन है? राजपंथा, ये याद रखिएगा आप, राजपंथा। इसके अलावा पहाड़, वन, पानी और फसल की पूजा भी भील जनजाति में होती है। और बूढ़ा देव जो हैं, ये जो देवता हैं ये बेगा जनजाति में है और बेगा जनजाति के लोग बूढ़ा देव की पूजा करते हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश महालेखाकार एमजी एमपी का मुख्यालय किस शहर में है? ग्वालियर, विदिशा, भोपाल या फिर इंदौर में है? तो यहाँ पर आपका सही उत्तर होगा ग्वालियर। ग्वालियर में है महालेखाकार का कार्यालय। अगला प्रश्न है, होलकर वंश की राजधानी कहाँ है? ग्वालियर, मंदसौर, इंदौर या फिर धार में? अब धार का संबंध राजा भोज से है। भोज जो है राजा भोज धार से संबंधित धार में रहते थे। और मंदसौर की बात करें तो मंदसौर में यशोवर्धन, यशोवर्धन जो हैं ये इन राजा ने, यशोवर्धन राजा ने मंदसौर में शासन किया था। ये इतिहास में प्रमाण इसका मिलता है। और इसका संग्रहालय भी है मंदसौर में, जहाँ से कुछ अवशेष इनके इनके शासनकाल के मिलते हैं। ठीक है, इसके बाद होलकर वंश की राजधानी जो है वह कहाँ थी? तो वह इंदौर में थी। अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म महू, नीमच, रतलाम या फिर इंदौर कहाँ पर हुआ था? इनका जन्म अगर जन्म दिवस की बात करें तो अप्रैल चौदह अप्रैल को हुआ था। और कब? अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ। और इनकी स्मृति में महू में सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? महू में हुआ था। देश का पहला शहर जहाँ पे आईआईटी और आईआईएम दोनों हैं, भोपाल, इंदौर, जबलपुर। इंदौर ऐसा शहर है, महानगर है जहाँ की जनसंख्या मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या है, ठीक है। और यहाँ पर है आईआईटी और आईआईएम दोनों एक साथ। अगला प्रश्न है, शंकराचार्य की गुफाएं कहाँ हैं? धार, मांडू, जबलपुर या फिर खंडवा में? अब शंकराचार्य की जो कोई गुफाएं हैं साथियों वो खंडवा में है। इनका सीधा सा संबंध खंडवा से है। और खंडवा में और भी महत्वपूर्ण चीज़ें मैं बता देता हूँ कि सीता जी ताप विद्युत ताप विद्युत गृह परियोजना भी कहाँ है? खंडवा में ही है। किशोर कुमार की समाधि ये भी खंडवा में है। किशोर कुमार की समाधि कहाँ पे है? तो ये खंडवा में है। इसके अलावा एक और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है खंडवा से, हनुवंतिया, खंडवा में हनुवंतिया, हनुवंतिया, हनुवंतिया में जो है जल महोत्सव मनाया जाता है, जल महोत्सव मनाया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। उसके बाद, उसके बाद है जल पर्यटन केंद्र भी खंडवा में खोला गया। जल पर्यटन केंद्र कहाँ पे है? खंडवा में है। देश विदेश से यहाँ पे पर्यटन आते हैं। सही उत्तर आपका खंडवा है। तो खंडवा में ये चीज़ें मुख्य रूप से हैं।
अगला प्रश्न है, सिटी ऑफ जॉय किसे कहा जाता है? मांडू, धार, पंचमढ़ी या झाबुआ झाबुआ को कहा जाता है। तो यहाँ पे सही उत्तर आपका होगा मांडू को कहा जाता है सिटी ऑफ जॉय। धार की बात करें तो धार में है सरस्वती मंदिर, याद रखिएगा सरस्वती मंदिर धार में है, ठीक है। इसके अलावा सरदारपुर अभ्यारण्य ये भी धार में है, सरदारपुर अभ्यारण्य। अब या आप जरा रिवाइज कीजिए कि रिकॉल कीजिए कि सरदारपुर अभ्यारण्य में किस पक्षी का जो है संरक्षण होता है, तो खरमोर पक्षी। खरमोर पक्षी का ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है, खरमोर पक्षी का जो है संरक्षण कौन से अभ्यारण्य में होता है, तो सरदारपुर अभ्यारण्य में होता है और ये कहाँ है, धार में है। उसके बाद एक और महत्वपूर्ण इमारत है धार में बनी हुई, हुशंग शाह। हुशंग शाह का मग, का मकबरा है धार में और ये ऐसी इमारत है जो कि संगमरमर की पहली इमारत है। संगमरमर की पहली इमारत धार में हुशंग शाह का मकबरा है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी लोक चित्रकला मालवा की नहीं है? दिवासा, संजा, नाग या नवरात्रि। अब नाग जो है ये भित्ति चित्र हैं, यानी कि दीवालों पर चित्र बनाए जाते हैं नाग नागिन के। उसके बाद संजा, संजा भी मालवा में प्रसिद्ध है, गोबर एवं फूलों से जो है भित्ति चित्र बनाए जाते हैं। दिवासा भी मालवा में लोक चित्रकला है। उसके बाद जो नवरात्र है ये मालवा का नहीं है, बाकी नवरात्रि जो है वो तो मना ही जाती है, लेकिन मुख्य रूप से निमाड़ क्षेत्र नवरात्रि जो है कहाँ पे इसका चित्रकला, ये नवरात्रि का चित्रकला कहाँ पे होती है, निमाड़ में होती है। नवव्रत यानी कि नवव्रत यानी कि नौ दिन से नवरात्रि के समय में नौ दिनों से उपवास रखा जाता है। तो ये मुख्य बातें हैं नवरात्रि से संबंधित। नवरात्रि में यानी कि नौ देवियों की पूजा की जाती है, ये भी आपको पता होगा। और सभी ये नौ रूप जो हैं नवरात्रि में प्रस्तुत किए जाते हैं, ये सभी महिलाओं के रूप हैं अलग-अलग। ये देवी के समान माना जाता है और उनकी पूजा की जाती है। कि जो देवी पूजा के प्राचीन साक्ष्य हैं, देवी पूजा के जो प्राचीन साक्ष्य मिले हैं, जैसे कि हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता जो है वहीं से देवी पूजा के साक्ष्य मिले हैं, जहाँ पे मातृ देवी की पूजा यानी कि माता की पूजा की जाती थी, अपनी माँ की जो है पूजा की जाती थी। तो ये हड़प्पा सभ्यता से यानी मातृ देवी की पूजा या मतलब देवी पूजा जो है ये बहुत ही पहले से बहुत ही प्राचीन समय से ही प्रचलित है। अगला प्रश्न है, भारत भवन की स्थापना कब हुई? तेरह फरवरी इक्यासी, तेरह फरवरी बयासी या फिर बारह फरवरी इक्यासी को या बारह फरवरी तिरासी को। अब भारत भवन की मुख्य बात यह है कि ये भारत भवन का संबंध किससे है, तो इसका संबंध है जो नवीन कलाएं हैं, जो नवीन कलात्मकता होती हैं लोगों में, तो उनको विकसित करना, उनको बढ़ावा देना, उनका परीक्षण करना, प्रोत्साहन देना, ये भारत भवन का उद्देश्य है। और इसका प्रसार प्रसार प्रसारण भी किया जाता है। इसके अलावा ये भी प्रश्न बनता है कि भारत भवन की जो डिज़ाइन है वो किसके द्वारा की गई? चार्ल्स कोरिया द्वारा। चार्ल्स कोरिया द्वारा जो है भारत भवन की डिज़ाइन की गई। ये क्वेश्चन पिछली बार पिछली परीक्षा में बने चुके हैं। उसके बाद ये कौन से सन में भारत भवन की स्थापना हुई? तो आपका सही उत्तर होगा तेरह फरवरी को उन्नीस सौ बयासी में भारत भवन की स्थापना हुई है। अगला प्रश्न है, कालूजी महाराज का मेला कहाँ लगता है? पश्चिम निमाड़ पिपलिया खुर्द, उत्तरी निमाड़ पिपलिया खुर्द या फिर मालवा से? कालूजी महाराज का मेला जो है साथियों यह 200 वर्षों से प्रचलित में है, ठीक है। कालूजी महाराज निमाड़ के निमाड़ क्षेत्र के थे और ये ऐसे व्यक्ति थे जो इंसानों और जानवरों की बीमारियां ठीक किया करते थे, ठीक है। इंसानों और जानवरों की बीमारी ये ठीक किया करते थे, इसीलिए ये प्रसिद्ध हो गए। और ये पश्चिमी निमाड़ के पिपलिया खुर्द में यह मेला हर साल लगता है। अगला प्रश्न है, किस बेगम का शासन भोपाल में नहीं रहा? कुदिया बेगम, सिकंदर जहां बेगम, शाह जहां बेगम या फिर रजिया सुल्तान। तो साथियों ये जो तीन नाम यहाँ पे देख रहे हो आप, कुदिया बेगम, सिकंदर जहां बेगम और शाह जहां बेगम, इन तीनों ने ही मध्य प्रदेश के भोपाल में शासन किया है और इनका शासनकाल रहा है 1819 से 1826 के मध्य इन्होंने शासन किया है। यहाँ पे देख रहे हो रजना रजिया सुल्तान, ये जो है पहली दिल्ली सल्तनत की पहली जो सुल्तान है। और ऐसे भी क्वेश्चन बनता है कि पहली महिला शासिका कौन है, तो वो रजिया सुल्तान ही है। और इसने दिल्ली पर 1236, याद रखिएगा 1236 से 1240 के मध्य शासन किया है। राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? भोपाल, इंदौर, खजुराहो या फिर जबलपुर में? तो राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है प्यारे साथियों यह भोपाल में स्थित है। अगला प्रश्न है, नीलकंठ मंदिर कहाँ है? विदिशा, मांडू, धार या मंदसौर में? तो नीलकंठ मंदिर यह उदयगिरी में है। कहाँ पे है? उदयगिरी में। और उदयगिरी कहाँ है? विदिशा में है। तो सही उत्तर आपका विदिशा होगा। अगला प्रश्न, सांची का बौद्ध स्तूप किस जिले में है? मंडला, धार, रायसेन या फिर विदिशा में है? अब सांची का बौद्ध स्तूप जो है ये साथियों रायसेन में है। और रायसेन की और भी महत्वपूर्ण बातें मैं बता देता हूँ कि मृगेंद्र नाथ, मृगेंद्र मृगेंद्र नाथ की गुफाएं कहाँ पे है? रायसेन में है, ये भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा विश्व का सबसे बड़ा शिवलिंग, विश्व का सबसे बड़ा शिवलिंग यहाँ रायसेन में है, जो कि भोजपुर में है। कहाँ पे है? भोजपुर रायसेन में है। उसके बाद रायसेन के जो मुख्य रूप से जो औद्योगिक क्षेत्र हैं वो है मंडीदीप, मंडीदीप औद्योगिक क्षेत्र और एक और तामोर, तामोर औद्योगिक क्षेत्र, ये कहाँ है? ये भी रायसेन में। अगला प्रश्न है, देश का पहला एडवोकेट ट्रेनिंग सेंटर कहाँ है? ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल या फिर इंदौर में है? सही उत्तर होगा एडवोकेट ट्रेनिंग सेंटर जो है ये ग्वालियर में है और ग्वालियर में है एनसीसी महिला प्रशिक्षण, एनसीसी महिला प्रशिक्षण केंद्र भी कहाँ पे है? तो वो ग्वालियर में ही है। इसके अलावा ग्वालियर दुर्ग को एक और जानकारी आप याद रखिएगा कि ग्वालियर दुर्ग, ग्वालियर दुर्ग को क्या कहा जाता है? जिब्राल्टर कहा जाता है, जिब्राल्टर कहा जाता है ग्वालियर दुर्ग को। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में सबसे पुराना संगीत महाविद्यालय माधव संगीत विश्वविद्यालय। अब इसी प्रश्न में क्वेश्चन और भी बन सकता है कि माधव संगीत विश्वविद्यालय सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है मध्य प्रदेश का? तो माधव संगीत विश्वविद्यालय सबसे पुराना है। ये कहाँ है? बालाघाट, ग्वालियर, भोपाल या फिर विदिशा में है? तो यह ग्वालियर में है मध्य प्रदेश का सबसे पुराना संगीत महाविद्यालय। अगला प्रश्न है Lakshmibai college of physical education, ये भी बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पिछली कक्षा में पूछा गया है। तो Lakshmibai college of physical education ये कहाँ है? जबलपुर, ग्वालियर, धार या फिर मांडू में, सॉरी मंडला। तो आपका सही उत्तर यहाँ पे होगा ग्वालियर में, और ग्वालियर में ही लक्ष्मीबाई का जो है यहाँ पे समाधि है और ये Lakshmibai college of physical education ये ग्वालियर में है। आगे देखिए कि मध्य प्रदेश की कितनी जनसंख्या गरीबी रेखा से नीचे निवास करती है? चालीस पॉइंट तीन परसेंट, सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट, अड़तीस पॉइंट पाँच परसेंट, उनचालीस पॉइंट पाँच परसेंट। यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा अड़तीस पॉइंट पाँच परसेंट जनसंख्या। अब आप सोच सकते हो साथियों कि कितना बड़ा हिस्सा जनसंख्या गरीबी के नीचे ही निवास करता है। यानी कि मूलभूत आवश्यकता होती है रोटी, कपड़ा, मकान, ये मूलभूत आवश्यकता होती है। यानी कि जो परिवार इन आवश्यकताओं को भी पूरा करने में मशक्कत करते हैं निरंतर, वो लोग होते हैं गरीबी रेखा से नीचे, और उनके लिए सरकार अलग-अलग व्यवस्थाएं भी करती हैं। बीपीएल जिसके माध्यम से उनको अनाज कम पैसों में, कम दाम में अनाज उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, विभिन्न जो सरकारी सेवाएं हैं उनका लाभ दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे सोचने जैसी बात है कि साथियों अड़तीस पॉइंट पाँच परसेंट इतनी जन, ऐसी जनसंख्या है, यानी कि बहुत बड़ा हिस्सा जो है गरीबी रेखा से भी नीचे जीवन यापन करते हैं। क्वेश्चन अगला है, चक्रधर फेलोशिप किसके लिए दी जाती हैं? शास्त्रीय संगीत के लिए या फिर लोक कला के लिए, शास्त्रीय नृत्य एवं साहित्य के लिए? तो चक्रधर फेलोशिप जो है साथियों यह शास्त्रीय संगीत के लिए दी जाती हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश निम्न में से कौन हॉकी खिलाड़ी रहा है? समीर दाद, कीर्ति पटेल, अमित बनर्जी या फिर माकेलनाथ। तो समीर दाद का आप नाम सुना होगा कि ये मध्य ये मध्य प्रदेश के निवासी हैं और हॉकी के खिलाड़ी रहे हैं। और मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? मलखम्ब है।
मलखंब है मध्य प्रदेश का राजकीय खेल और भारत का राज जो राष्ट्रीय खेल है वो कौन सा है? हॉकी है। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश विशेष, मध्य प्रदेश विविध से। वाईफाई के जरिए मुफ्त इंटरनेट उपलब्ध कराने वाला पहला नगर गढ़ा कोटा है जो कि सागर मध्य प्रदेश में है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। किन्नरों के पुनर्वास एवं कल्याण के लिए भारत का प्रथम किन्नर बोर्ड स्थापित करने वाला राज्य भी मध्य प्रदेश ही है। और भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि किन्नर बोर्ड स्थापित किया गया है मध्य प्रदेश में। भारत में प्रथम लोक लोकार्पित नदी जोड़ो परियोजना जो कि नर्मदा शिप्रा लिंक किया गया, ये परियोजना भी मध्य प्रदेश में पहली बार जो है ये परियोजनाएं लिंक परियोजनाएं शुरुआत इसकी की गई हैं। उसके बाद महत्वपूर्ण तथ्य, भारत की प्रथम नदी झील जोड़ो परियोजना, नदी से झील जोड़ो परियोजना ये भी मध्य प्रदेश में ही शुरुआत की गई है। उसके बाद अगला है उच्च शिक्षा ऋण अभ्यर्थियों के लिए online higher education application monitoring system को लागू करने वाला भी राज्य मध्य प्रदेश ही है। तो प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में 25 क्वेश्चन और विविध के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपके हो चुके हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि हर एक नोटिफिकेशन आपको मिले। बस आप बने रहिए, जो कि मध्य प्रदेश के पूरे हिस्से को हमें कवर करना है। किसी भी एग्ज़ाम के आने से पहले हमें प्रिपेयर रहना है ताकि एग्ज़ाम आते ही अपन तुरंत उसका रिवीजन कर लें और सीधे एग्ज़ाम में बैठ जाएं और बहुत अच्छे अंकों से अपन कामयाब हो जाएं। यही अपना उद्देश्य रहना चाहिए। तो लॉकडाउन के समय का अच्छा उपयोग करें, सही उपयोग करें, निरंतर पढ़ते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।